हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि अच्छे ही होंगे। और आज हम बात करने वाले हैं Jceceb यानी कि Jharkhand combined entrance competitive examination board के जो प्रीवियस ईयर में जो एग्ज़ाम लिया गया था और उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे उस क्वेश्चन को आज मैं बताने वाला हूं इस वीडियो में। और ये जो पेपर होने वाला है ये होने वाला है biology का पेपर। जी हाँ, आज हम biology पे डिस्कस करने वाले हैं और ये पार्ट टू होने वाला है। अगर अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा और अगर अभी आपको पार्ट वन चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप पार्ट वन देख सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है for Bsc Agriculture, Bsc Nursing और Paramedical स्टूडेंट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं कि इसमें पूछा जा रहा है which of the following is not a feature of dense regular connective tissue. यानी कि इसमें जो पूछा जा रहा है फीचर, फीचर का मतलब क्या होता है? विशेषता या गुण। यानी कि कनेक्टिव टिश्यू का जो विशेषता या गुण है वो इनमें से जो है निम्नलिखित में से किसका नहीं है, मतलब कि कौन सा गुण नहीं है। तो फर्स्ट जो ऑप्शन मिल रहा है इसमें जो आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे हर एक क्वेश्चन में और उसमें से एक सही को आपको टिक लगाना। तो फर्स्ट ऑप्शन मिल रहा है the collagen fibres are present in rows between many parallel bundles of fibres. तो ये जो है ये मैच करता है कनेक्टिव टिश्यू से, इसलिए ये जो ऑप्शन हो जाएगा ये गलत हो जाएगा। और बात करते हैं they resistance to axially loaded tension forces, और ये भी मैच करता है तो इसलिए ये भी गलत हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर तीन को देखते हैं, they are present in tendons and ligaments, तो ये भी जो है ये दिखाता है कनेक्टिव टिश्यू को, तो ये भी गलत हो जाएगा। अब लास्ट बचा फोर, तो इसे तो आप आंख बंद के सही मार सकते हो, लेकिन थोड़ा सा पढ़ लीजिए। This tissue is present in the skin, तो ये जो है स्किन में प्रेजेंट जो हो, नहीं होता है। जी हाँ, ये स्किन में प्रेजेंट नहीं होता है और यहाँ पे गलत बता रहा है, तो इसीलिए ये जो हो जाएगा ये आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर आपका सही होता है। Question number sorry option number four आपका सही हुआ। और बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। इसमें पूछा जा रहा है which among the following are brown और ब्लैक बॉडीज एनिमल, यानी कि कौन सा एनिमल जो है ब्राउन और ब्लैक बॉडीज एनिमल है, यानी कि भूरा और काले कलर का जो होता है वो है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, frogs, cockroach, earthworms, all of this. तो आपको तो मालूम है कि अर्थवॉर्म का भी ब्लैक होता है और ब्राउन होता है, और वहीं कॉकरोच का भी थोड़ा मोड़ा ब्लैक और ब्राउन होता है। तब डिसाइड करना कि ये दोनों में से किसका सही होता है, जबकि मेढक का नहीं होगा और ऑल ऑफ this भी इसमें नहीं होगा क्योंकि मेढक का ऑलरेडी कट गया। तो अब इसमें से सही ऑप्शन कौन सा है, कॉकरोच या अर्थवॉर्म? तो देखिए आगे पढ़ के देखिए क्वेश्चन में कुछ लिखा हुआ है that are included in class Insecta of arthropod.
Phylum
तो ये जो होता है ये सिर्फ और सिर्फ पाया जाता है ये कॉकरोच में। जी हाँ, ये सिर्फ और सिर्फ किसमें पाया जाता है? कॉकरोच में पाया जाता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर टू इसका सही हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। इसमें पूछा जा रहा है which among the following is not a part of thorax of cockroach. अब थायरोक्स का मतलब क्या होता है? तो थायरोक्स ऑफ कॉकरोच का मतलब होता है, थायरोक्स का मतलब होता है छाती, यानी कि कॉकरोच का जो छाती है वो निम्नलिखित में से किसका भाग नहीं है? तो किसका भाग नहीं है? प्रोटोनियम का, मेसोथोरेक्स का, या फिर मेटाथोरेक्स या को कॉक्सा का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपको कि जैसे कि मालूम है तो किसका भाग नहीं होता है, ये जो होता है प्रोटोनीमा का जो होता है ये नहीं होता है। जी हाँ, प्रोटोनीमा का जो कॉकरोच का छाती होता है वो इनमें से नहीं होता है प्रोटोनीमा का। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन ही आपका सही हो जाएगा, बाकी सारे के सारे गलत हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर, और इसमें पूछा जा रहा है in case of frogs which is winter sleep called. अब यहाँ बात करते हैं कि फ्रॉग के केस में winter sleep called, winter sleep होता क्या है पहले इसको समझ लेते हैं। विंटर स्लीप एक मतलब कि होता है विंटर स्लीप यानी कि शीत निद्रा, और ये होता है जाड़े के मौसम में। जी हाँ, ठंड के दिनों में सांप, मेढक और बहुत सारे केचुए जो होते हैं वो मिट्टी के अंदर चले जाते हैं। वो इसलिए जाते हैं क्योंकि उनका जो मौसम होता है वो जाड़े का मौसम उनके प्रतिकूल होता है, यानी कि उनके अनुकूल नहीं होता है, वो सर्वाइव नहीं कर सकते ऊपर में, इसीलिए वो मिट्टी के अंदर चले जाते हैं। और वहाँ पे वो जाके क्या होते हैं, कोमा में चले जाते हैं। जनरली इंसानों में जिस तरह कोमा में चला जाता है, चला जाया जाता है, उसी तरह वो वहाँ पे कोमा में चले जाते हैं या फिर बेहोश हो जाते हैं। और तो जीवित कैसे रहते हैं, तीन से चार महीने वो तो जीवित रहते हैं। जो उनकी जो चर्बी होती है जो पहले से खाए हुए रहते हैं उन्हीं से सिर्फ वह जीवित रहते हैं और धीमी धीमी सांस चलती रहती है, और जैसे ही शीत निद्रा खत्म होती है वो बाहर आ जाते हैं। तो उसी में पूछा जा रहा है कि मेढकों की स्थिति में शीतकालीन निद्रा को क्या कहते हैं। शीतकालीन जो निद्रा होती है उसको क्या कहते हैं, किसमें, मेढकों की, इन केस ऑफ फ्रॉक्स। तो ये जो आपका हो जाएगा, इसमें चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, जिसमें कि आप देख सकते हो कोमोफ्लैग है, हिम्बर हाइबरनेशन है, उसके बाद एस्टिवेशन है और नन ऑफ these है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हाइबरनेशन। हाइबरनेशन इसका क्या है, वो हाइबरनेशन ही बोलते हैं जो निद्रा में चला जाता है मेढक ही सब। किसमें चला जाता है, जाड़े के दिनों में। वो propose that theory of germ plasma, ये थ्योरी ऑफ जर्म प्लाज्मा है क्या या फिर किसने जर्म इसको दिया था। जनरली प्रपोज यानी कि किसने थ्योरी ऑफ जर्म प्लाज्मा को प्रपोज किया था, यानी कि खोज की थी या फिर उसे रखा था। तो इसे रखा था नाइन्टी एट सॉरी 1893 में रखा था अग, अगस्त विजमैन ने। जी हाँ, अगस्त विजमैन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने लगभग 1893 में इसकी जो प्रपोजल रखी थी। और ये होता क्या है तो आपने जनरली सुना होगा कोविड के कंडीशन में, फिलहाल अभी जब कोविड चल रही है उसमें जो है प्लाज्मा डोनेशन के बारे में सुना होगा, तो इसी थ्योरी का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि किसने प्रपोज किया था, तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, अस्पेलाजाइन, उसके बाद टिंडल, उसके बाद अगस्त विजमैन और इनमें से कोई नहीं। तो अभी मैंने बताया कि 1893 में किसने प्रपोज किया था, अगस्त विजमैन ने शायद किया था। तो इसका सही आंसर भी यही हो जाएगा, अगस्त विजमैन। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। इसमें पूछा जा रहा है इज कॉल्ड फेरेटिमा पोस्थुमा, यानी कि फेरेटिमा पोस्थुमा को क्या कहते हैं एक तरह से, तो किस मतलब कि इसका जो किसी के नाम को फेरेटिमा पोस्थुमा कहते हैं तो किसको कहते हैं, फ्रॉग को, कॉकरोच को, अर्थवॉर्म को या फिर टेडपोल को। यहाँ पे चार ऑप्शन दे रहे हैं, फ्रॉग, कॉकरोच, अर्थवॉर्म या टेडपोल। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म होता क्या है, केचुआ होता है। केचुआ किस तरह होता है, तो ये बरसात के दिनों में आपने देखा होगा कि केचुआ कुछ इस टाइप का होता है जिसके, जिसमें कि काफ़ी, और केचुआ की एक और एक इंटरेस्टिंग बात मैं बता दूं कि केचुआ जो है वो खुद से ही सेक्स कर लेता है। Biology का एक पार्ट है जिसमें कि आप पढ़ते होगे कि केचुए को जो है अपने साथी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, उनमें शायद दोनों जो पार्ट्स होते हैं या लिंग होते हैं दोनों पाए जाते हैं केचुआ में जनरली अर्थवॉर्म में। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और ये भी एग्जाम में आ सकता है, तो अच्छे से आप इसे नोट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं कि क्वेश्चन नंबर 17 की, लेकिन ये बहुत लंबा है तो इसको हम चलिए पार करते हैं। क्वेश्चन नंबर सीधे 18 में जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में पूछा जा रहा है कि द, सॉरी थोड़ा सा देख लेता हूँ क्वेश्चन नंबर 18, the cell cycle is divided into how many gap, how many gap phase, यानी कि कितने फेज में ये बटा हुआ है, डिवाइड है, डिवाइड कितने में डिवाइड है सेल साइकिल। तो ये सेल साइकिल जनरली 2 में डिवाइड होता है। कितने में डिवाइड होता है, 2 में डिवाइड होता है, 2 फेजेस में। यहाँ पे आपके ऑप्शन में 12, 2, 10, 7, तो जैसे कि अभी मैंने बताया 2 में, तो इसका ऑप्शन नंबर 2 ही सही हो जाएगा, 2। क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं। इनमें पूछा जा रहा है in mitosis the cell itself is divided into 2 daughter cell by a separate process called, called the end of which cell division is complete, यानी कि कितने में कंप्लीट होता है। तो ये किसमें होता है, आर फेज, एस फेज, कायरोकाइनेसिस या फिर साइटोकाइनेसिस। ये चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, cytokinesis, karyokinesis, R phase, H phase. तो ये जो होता है साइटोकाइनेसिस में होता है जनरली, इसमें जो है साइटोकाइनेसिस में ही होता है। क्वेश्चन नंबर 20 की ओर बढ़ते हैं और ये जो होने वाला है इस चैप्टर का लास्ट होने वाला है क्वेश्चन।
सॉरी चैप्टर बता दिया, इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है पार्ट टू का, और पार्ट थ्री ही जल्दी अपलोड कर दूंगा अगर आप डिमांड करते हो तो। तो इसमें पार्ट टू में पूछा है, पार्ट टू के ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, in cell cycle interphase is further divided into which among the following three phases, यानी कि कौन से थ्री फेजेस में जो है इन सेल साइकिल को interphase further divided into which among the following three phases, यानी कि अंतर अवस्था को आगे निम्नलिखित में से कौन तीन पूर्वावस्था में विभाजित किया गया, यानी कि तीन पार्ट में विभाजित किया गया है सेल साइकिल को। तो ये जो जनरली होता है ये जी वन, जी टू और जो है एस फेज में डिवाइड किया जाता है, किसमें, जी वन, जी टू और एस फेज। तो हमको ये खोजना है जी वन, जी टू और एस फेज। तो हम देखते हैं ऑप्शन में खोज के किसमें मिलता है जी वन, जी टू और एस फेज। तो पहला में है जी वन एच फेज, तो ये तो गलत, पहले ही इसमें तो एच फेज होता नहीं है, तो ये हो गया गलत। दूसरा number S one, S one phase, G phase, S two phase, तो ये भी गलत, यहाँ जी टू फेज का जिक्र ही नहीं है। उसके बाद बात करते हैं थ्री में S one phase, S phase and, and G and जो है एस टू फेज, उसके बाद तो ये भी गलत हो जाएगा, एस वन एस टू है लेकिन जी का कहीं जिक्र नहीं है, तो ये भी गलत हो जाएगा। Option number four G one phase, S phase, G two phase. देखिए क्वेश्चन में आंसर में थोड़े घुमा के दिया, direct G one phase G two phase नहीं देके जी वन के बाद एस में डाल दिया है, लेकिन आपको समझना होगा, इसीलिए क्वेश्चन जो होता है आंसर थोड़ा घुमा के देता है एग्जाम में, इसलिए आपको ठीक से देखना। और ये जो है फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये जो है मैंने टोटली यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है ट्वेंटी क्वेश्चन Jceceb से रिलेटेड पार्ट वन और पार्ट टू मिला के। और इसी तरह के आगे के क्वेश्चन अगर आपको चाहिए तो आप हमें जो है कमेंट में बताइएगा। और इसी तरह की जो है और अलग से इंफॉर्मेशन एग्रीकल्चर हो, नर्सिंग हो या Paramedical हो, इससे जो कुछ जानकारियाँ अगर आप जानना चाहते हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे बेनिफिट क्या होगा कि आपको जो है प्रीवियस ईयर के पेज कॉपी और एग्जाम से रिलेटेड जानकारी जो है आपको दी जाएगी हमारे चैनल में। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।